गर्मियों में डायोटीज के मरीज इन तरीकों से रखें अपना खयाल भारतिय मौसम विवाग द्वारा हिट वेप के संबंध में जारी की गई चेतावनी डायोटीज का सिकाड लोगों के लिए कई सारी खत्री लेकर आती है डायोटीज का प्रबंध करना वैसे ही एक मुश्किल चुनौती है लेकिन गर्मी के मौशम में तो ये समस्य और जादा बढ़ जाती है डायोटीज से पेड़ित लोगों को बदर्दे मौसम को लेकर बहुत सतक रहना चाहिए प्रयाप्त मात्रा में लिक्विड डायट लें सरी में पानी की कमी से डिहाइडरिशन की समस्या हो सकती है इससे बशने के लिए प्रयाप्त मात्रा में पानी पीए ताजे फलोका, रसका और कैफिन फ्री पे प्रदातों का सेवन करें इसके अलावा नारियल पानी, सुगर फ्री, लेमोनेड, लस्सी आदी चीजे ले सकते हैं सराब और कैफिन का सेवन ना करें चिलचिलाती धूप से दूर रहें डायोटीज के मरीज अगर लंबे समय तक धूप में रहते हैं तो उन्य डिहाइडरेशन, चक्कर आना, पसीना आना, मान स्पेशियों में एठन भी होश हो जाना सिर्दर्ट, हार्ट बीड तेज हो जाना और मिचली जैसी समस्याएं होने लगती हैं इन में से आपको कोई भी लक्षन दिखे तो ठंडी जगा पर बैठ जाएं और लिक्विट्स का सेवन करें एक्सरसाइज की सही प्लानिंग डायवेक्टीज को कंट्रोल में रखने के लिए एक्सरसाइज करना बहुत जरूरी है योग को अपनी लाइफस्ट्राइल का हिस्सा बनाए सुबह जल्दी या देर शाम बाहर जाकर वयाम करना सही रहेगा लेकिन जब ताप मान ज़्यादा हो तो इंडोर वर्क आउट कर सकते हैं अगर आप चाहते हैं कि आपका बलड सुगर कंट्रोल में रहे तो इसके लिए खान पान का खासता और सी ध्यान रखना चाहिए तला भुना बहुत ज़्यादा मीठा इस तरह के खान पान से डायोटीज बिलकुल भी मैनेज नहीं की जा सकती है